अब्रहाम ली इस बार में आपके साथ एक बहुती बहुती सिक्रेट शेयर करने वाला हो सिक्रेट ओफ सक्सेस सपलता का सिक्रेट हमारे एटोमी में डॉक्टर हान गील पार्क हमारे चेयर्मेन ये पहले भी बहुत बार बोल चुके हैं सिक्रेट ओफ सक्सेस बट आज इंडिया के हिसाब से बना के इंडिया का जो एंवर्मेंट है उसके हिसाब से आपको मैं एक्स्प्लेन करने बाला हूं Secret of Success के पहले पहले देखते हैं कि हमारा जीवन कैसे है अगर आप नॉर्मल हिसाब से देखते हो हमारा average जो आईू है वो है 70 years 70 साल है इंडिया में जीरो से स्कार्ट हुआ अब education जो अब हम लेते हैं वो 22 साल या 25 साल करते हैं 22 साल या 25 साल में यहां पर 25 साल लिया 25 साल के बाद average जो है 58 साल तर हम लोग काम कर सकते हैं officially So 0 to 25 हो गया education 25 से लेके 58 साल तर हम हाड़ वर्किंग करते हैं फैमिली के लिए हाड़ वर्किंग करते हैं बाहर जाके काम करते हैं कोई दूसरे सहर में जाते हैं और इसके बाद का जो 12 साल है वो तो बहुत ही difficult है एक तो काम नहीं है और रिटारेड एज में कैसे करके हमारा बुडापा गुजारे उसके लिए हमेशा हम लोग बोरी करते हैं अब अब आपको एक आकड़ा देते हैं हमारा पूरा स्टेटिस्टिक्स देखने के बाद यह पता चला है कि एक परसेंट जो है मतलब सौ में से एक जो है उनका फाइनसेली कोई प्रॉब्लम नहीं होता है अगर आप देखोगे आपके बैचमेट कॉलेज के बैचमेट उसमें से एक बंदा जो होता है हमेशा सक्सेस्फुल होता है इसको वान परसेंट को सक्सेस्फुल बोलते हैं और यह मीडियम सक्सेस्फुल पंदरा परसेंट जो है वो सत्तर साल के पहुचने के पहले बुज़ जाते है सॉरी फॉर देश परसेंट जो है वो डेली वेजस में काम करते हैं पर डे वेशिस में यह भी किसी तरीका से चल जाता है मगर एक डम सब और नहीं है और यहां से आप यह 30 परसेंट आप यहां से निकाल दोगी तो होता है आपका 70 परसेंट 70 परसेंट जो है हमारे पॉपुलेशन में वो रिली पूर है अगर आप 100 परसेंट लेके देखो तो यह सिर्फ वान परसेंट जो है यह सक्सेस्फुल हो है मतलब सौ में से एक बंद ही सक्सेस्फुल होता है कभी आप ऐसे सोचे हो क्यों उस बंदे में क्या है या फिर वो कैसे सोचता है कि वो सक्सेस्फुल है हमारे चेयर्मेन बोलते हैं जब वो एक्जामपल देते हैं वो एंडू कारनेगी करके एक अमेरिकन इंडस्ट्रेलिस्ट के बारे में बोलते हैं वो एक गरीब घर में पैदा हुआ था बहुत ही गरीब घर में पैदा हुआ मगर वो बहुत ही अमीर बना और सक्सेस्फुल रहा जब उसे पूछा गया कि आप ये सक्सेस्फुल एक्सिडेंटली बने हो बस बन गए या फिर आप के पास भी कोई secret है बन्दा जो कारनेगी थे कारनेगी ने बहुत सोचा सोचने के बाद ये conclude किया कि वो अगर 10 बार गरीब घर में पैदा होते वो अगर 20 बार भी गरीब घर में पैदा होते फिर भी वो successful बन सकते हैं ये उनका secret of success है वैसे ही हर सक्षेस का मंत्र होता है, सक्षेस का नीती होता है, सक्षेस का नियम होता है, इसको स्टिवन कोवे, स्टिवन कोवे is a big writer, उनके हिसाब से बोलते हैं True North Principle, उत्तर दिषा का प्रिंसिपल होता है, इसका मतलब क्या होता है, आपको अगर पुछा जाए कि यहां का उ नौर्थ किस तरफ है, वो इस तरफ है, आप कॉम्पस ले के आए या ना ले आए, नौर्थ इस तरफ है वो चेंज कभी नहीं होता है, वैसे ही सक्सेस को जा नियम है, वो चेंज नहीं होता है, इसको अकर नौर्मल बात में बोला जाए, तो इसको लॉज ओफ नेचर भी बो पुर्ब में उखता है और पस्ची में अस्थ होता है यह चेंज नहीं होता है इसको बोलते हैं laws of nature अगर और थोड़ा आपको देखा जाए तो यह laws of nature जो है यह law of farming क्रिसी का नियम के हिसाब से जाता है क्रिसी का नियम क्या है आप एक किसी भी किसी भी चासी से किसी भी क्रिस कि फार्मिंग के लिए सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट होता है कब कितना और क्या उगाने वाले हैं कि सबसे पहला आता है क्या उगाना है वाट कितना हाउ माच पर आता है कब तक अगर आपको चावल राइस अगर आपको उगाना है या फिर आपको गेहूं उगाना है आप गेहूं उगाने के जगह में चावल नहीं उगा सकते हैं आपको अगर mango tree लगाना है, तो आप इसी साल उससे mango expect नहीं कर सकते हैं, उसके लिए time लगेगा, और कितना आपको 10 quintal या फिर 1 quintal आपको चावल चाहिए, तो उसके हिसाब से आपका जमीन चाहिए होगा, उसको सेचना पड़ेगा, उसके लिए बीज ले आना पड़ेगा, य वो सब चीज सिर्फ डिपेंड करता है, हमारे जो खेती बाड़ी करने वाले हैं, हमारे जो फार्मिंग करते हैं, उनके दिमाग से आता है, ये कहीं बीज से नहीं आता है, इसलिए इसको बोलते हैं, the law of farming, अगर आपको बुझन, बुनना है, अगर आपको राइस करना है, चावल आपको बुनना है, तो आपको पहले ही सोच लेना पड़ेगा, क्या, कितने, और कब तक मुझे चावल घर तक मेरा आना चाहिए, वैसे ही सक्सेस का जो है, नियम होता है, रीत होता है, आपको ये वाला बात दिमाग में ठान लेना चाहिए, कि मैं तीन से चार साल ब पांच लाग रुपया कमाऊंगा, एटमी इसलिए आपको हेल्प करने के लिए आया हुआ है, कि आप अपना खुद पैर में खड़े होए, और हमारे प्लैटफॉम के थुरू दे के आप सक्सेस्फुल बनिये, तो ये रहा सीक्रेट अप सक्सेस, मगर कैसे आपके दिमाग में कैसे ये करिएगा, हाओ, इसके लिए हमें खुद को, ऐसे हुमन, ऐसे मानोस हिसाब से, खुद को जानना बहुत जरूरी है, तो मैं आपको और टीटेल्स में ले जाता हूँ, मैं, ऐसे हुमन, आप, ऐसे हुमन, कैसे बने हुए हैं हम लोग? हम्हार एंडर फलेश, मासे, मास़, आप डिक रेव, ए डिक रेव, ए डिक रर, ए डिक रेव, ए डिक रेव, ए ब डिक रेव, यव मासर, स्को फलेश in English में बल्रेव Spirit, अंतर आत्मा, आत्मा, सोल, और Environment है, देखिए आप फ्लेस के लिए क्या चाहिए? मुझे आराम का जरूरत होता है, खाने एक अच्छा खाना जरूरत होता है, हर किसी के लिए है यह, आप अच्छा खाना काऊगे, आप अपना हेल्द का खिद्यान डखोगे, तभी जाके आप चंकोगे, आपका उमर अगर तितालिस साल हो जाएगा, फिर भी आप बच्चे ज से दिखोगे, वो आपको सही तरेका से पोशन चाहिए होगा, आपको लग्जरियस लाइब के लिए आप हमेशा चाते रहेंगे, वो फ्लेस में आता है, अंतरात्मा, अंतरात्मा, देखे आत्मा और अंतरात्मा थोड़ा सा डिफ्रेंस है, आप अगर जानवारों को देख आपने देखा है कभी जानवारों ने ऐसे करके सोच रहा है, और यह मैं तो बुड़ा हो गया, मैं तो अब नहीं रहूंगा यहाँ पे, कैसे करके रहूंगा, मैं तो गया, मेरा वाजन कितना अच्छा गुजरा था, यह लोग सोचते नहीं है, वो लोग सोचते हैं क्या, वो लोग सोचते हैं, जैसे कि आपको बुला आत्मा के तरह, मुझे भूख लगी है, खाना है, या फिर कटी आरे, बहुत पेन हो रहा है, यह सोल के हिसाब से होता है, हमारा यह अंदर अंतरात्मा है, वो कैसे बुलता है, गरीब को देख के आपको आपको आख में बानी हो इसके अंदर और क्या आता है, इसके अंदर आता है, हमारा क्लोथ आ जाता है, यह सब फिजिकल चीज हमारे लिए ज़रूरी होता है, स्पिरिट में क्या आता है, स्पिरिट में जैसे कि आपको बताया, आपके पेरिंट्स को हेल्प करने का, आपके रिलिटिप्स को हेल्प करने का सिर्व यह नहीं आपको कुछ लर्निंग करना है यह सब जो होता है स्पिरिट में आ गया सोल में क्या है आप अभी तबियत थराब हो गया आपको पैसे की जरूरत है या फिर आपको कट गया साथ तो साथ आपको कियो करना है या फिर ट्रेवल अच्छा लगता है जो सब चीज़ है इन्वरमेंट इन्वरमेंट जो है आपका आसपास का लोग हो गए आप अपना फैमिली केर करने के बाद आप देखते हो स्कूल है आपके पास फॉर एक्जामपल आपके गाउं में स्कूल है बहुती बहुती गरीब स्कूल है वहाँ पर बरसात में आसमान से पानी आता है वो देखके आपको दुख हुआ और आप जाके बोले कि मैं इसको रिप्यर कर दूँगा यह आपका इन्वरमेंट आप कैसे करके आप वापस दे रहे हो आप अपना सोसाइटी को वापस द अधर क्या आते हैं अगर इसको मैं प्लॉट करो यह हो गया आपका फ्लेस प्लीज आप हेंड्राइटिंग में बहुत ही खराब है यह हो गया स्पिरिट और यह हो गया स्वोल यह कनेटे है सबकुछ आप हर जगे पे हर शर्केल पे आप साडिस्फाइड हो तो आपका लाइफ बहुत ही सुन्दर है आपका ला입 सक्सेसफुल है सिर्भाइग जगे पर आप सक्सेस्फुल नहीं हो सकते आपके पास बहुत पैसे है बहुत गाड़ी है प्यार नहीं है यहां पर माइनस लाप कर दो इसका फैदा क्या कुछ दिम बाद आप चल बस होगे गाड़ी में गया सब कुछ गया लव बहुत ही इंपोर्टेंट है आपके पास आपका इंवर्मेंट में भी आपका डूनेशन आता है कहीं पे स्कूल पे आप भला काम कर दिया यह आता है सो यह जब सिमेट्री के लिए आप सब कुछ सब फिल्ड में सही चलेगा तब ही आप अपना सक्सेस्फुल लाइब कहला सकते हो यह हमारे डॉक्र हान गील पार्क अल्रेडी बोल चुके हैं बहुत सारा वीडियो में अब थोड़ा और डीव जाते हैं कि समझ तो गया law of success भी समझ में आ गया कि मुझे क्या सोचना है success के लिए अब life में successful होने का क्या क्या चीज रहने से मैं successful हो सकता हूँ ओ भी समझ में आ गया मगर करें तो कैसे करें हमारे पास जो है एक secret है जिसको बोलते हैं life scenario आपका life scenario आप 5 साल बात क्या होना चाते हो उसका movie आपके दिमाग में हर वक्त रहना चाहिए वोई होता है law of success क्योंकि आपको पता है आप कहां जाना है आपको कहावत है movies में भी बोलते हैं और books में भी लिखा हुआ है आप जब कुछ तहे दिल से ख्वाइस करते हो तो पूरे काइनात आपको देने के लिए तायार हो जाता है वैसे companies में बहुत अच्छी तरीक से चलता है MBOs रहते हैं वहां पे management by objectives मतलब आपको objective पहले फिक्स कर दिया और उसको manage करते हुए जाते है मतलब आपको दिया जाता है कि इस साल आप 10 करोर सेल कर दो दूसरे company के बारे में बोल रहे हैं हम मेरा पुराना companies में भी ऐसे ही था MBOs रहते थे 1st January को evaluation होगा December मेना में तो आपको MBOs दिये गया और उसमें से क्या बोलते थे चलो आप इसी को follow करते रहो और देखिएगा जब आपको 10 करोर टार्गेट दिया तो पहुंचते पहुंचते हर वेक्टी जो रहता है वो 9 करोर तक पहुंच जाता है कई भी 10 करोर तक पहुंच जाता है कभी 11 करोर तक पहुंच जाता है उसको पता होता है कि उसको वहाँ पे पहुँचना है ये companies में बहुत अच्छी तरीका से maintain होता है, मगर maintain नहीं होता है तो हमारे life में नहीं होता है समझ रहे हो ना तो इसलिए हमारा life में हम लोग change कर सकते हैं वो कैसे कर सकते हैं life scenario को through देखे तो मैं आपको आप बताता हूँ कि आप अपना जो life का movie है आप 5 साल बाद क्या करने वाले हो आप 5 साल बाद किस जगे पे पहुचने वाले हो वो movie के तरह आपके पास पोना चाहिए आपको एक example देता हूँ आपना आग बन किजिये थोड़ा अच्छा नहीं खुला रखिये ठीक है आप खुला रखिये मुझे देखिये ठीक से इमली के बारे में सोची है हमारे घर में किसी ने पेड से बहुती तामे रंका इमली लेके आया हुआ है खटा नमक दे के उसे खाने से बहुती मजा आएगा बहुती खटा आया मुँ में पानी थोड़ा सा तो आया होगा सुन के आगया पानी दिखने से और सुनने से आपका मुँ में सिमिलर वे में आपका ब्रेन में काम करते हैं और मुँ में पानी आता है सेम होता है आप अगर वैसे ही बिहेव करते हो कि मैं तो millenier हूँ, मैं तो कडोर पती हूँ तो पूरे काइनाथ आपके लिए change हो जाएगा आपका मुँमे जैसे अभी बिना इमली का पानी आया उसी तरीका से पूरे काइनाथ आपको सफलता के लिए help करने के लिए process करेगा इसलिए आपका मूवी बनना बहुत ही जरूरी है चलिए आपका लाइफ का मूवी कैसे बनाते हैं दिखाते हैं थोड़ा अच्छा नहीं हुआ फिर से करते हैं उपर चला गया यह है आप यह है बहुत सारे चीज़िया जिसके जो फुल्फिल होने से आपका लाइफ सक्सेस्फुल होता है आप इसको आप लोग लाइफ सेनरियों बोलते हैं आपके पास पहुच जाएगा बहुत जल्दी तो इसमें आप लगते हो इनकाम कितना होगा मेरा ठीक है इनकम इनकम के बाद हो गया कार इनकम से क्या कैसे होगा यह वाला फ्लेस के उपर डारेक्ली आएगा इनकम हो गया कार आप डीटेल्स में लिखो मुझे पास साल बाद छोड़िए पास साल तीन साल बाद मैंने में पाच लाग रुपया चाहिए ही चाहिए यह मेरा income का target है पाँच साल बाद ऐसे मत लिखिएगा अभी से अगर पकड़ते हैं तो 2026 लिखिएगा क्योंकि अभी पाँच साल लिखिएगा तो नेक साल भी बोलिएगा पाँच साल बाद ही तो करना है ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स में फाइब लेक्स पर मॉन्थ ठीक है कार अच्छा गारी कौन सा चाहिए आप अगर अभी तक सोचे नहीं हो गारी कौन सा चाहिए तो सोच लीजिए क्योंकि किसी से भी पूछे तो अई गारी चाहिए क्या वो बोलता है हाँ मुझे ना लाल कलर का चाहिए कौन सा ब्रेंड का चाहिए कोई भी चलेगा इसका मतलब है कि हमारा जो डीटेल्स में जो ड्रीम है वह भी वहर के नहीं आया है यह ड्रीम कभी भी फूल फिल नहीं हो सकता है आपको अगर गारी चाहिए आप अगर टाठा का गारी खरी दियेगा महिंद्रा महिंद्रा का गारी खरी दियेगा या फिर टोयोटा का खरी दियेगा या फिर हुंदाई का खरी दियेगा किसी भी कंपनी का खरी दियेगा तो उसका मोडल नंबर क्या है उसका वर्जन क्या वो कब तक निकला हुआ था इसको आपको पूरा डीटेल्स में पता होना चाहिए कितने सीटर कर रहेगा सेम कर साथ सीटर कभी आता है सेम कर आठ सीटर कभी आता है सेम कर छैसीटर कभी आता है कितने सीटर रहेगा उसका कलर क्या होगा उसका प्राइस क्या है आपको डीटेल में लिखना है कंपनी कौन सा कंपनी का है उसका वैल्यू कितना है उसका कलर क्या है और उसका कीमत कितना है कीमत हम लोग कवर कर लिया यह डीटेल्स में आपको लिखना है और कब चाहिए अच्छा ट्वेंटी ट्वेंटी तरी तक मुझे चाहिए डीटेल्स में चाहिए आपको यह लिखना है हाउस चाहिए घर पहले तो आप सोच लिजिए इसके साइजा रहेगा अबढ़ावी 500 वीट है यह 700 वीट है तो आप 2023 तक के 2,000 स्कुर्य फूट चाहिए कहां पे चाहिए कौन सा अपाट्मेंट मैं कौन से अपाट्मेंट सरकेशने अपाट्मेंट कौन सा फ्लोर में चाहिए कौन सा फेस में चाहिए आपको इस्ट फेस्ट चाहिए या फिर साउथ फेस्ट चाहिए कितने रूम रहेगा उसमें तीन बेडरूम रहेगा तीन बात्रूम रहेगा या फिर तीन बेडरूम दो टोईलेट ऐसे करके आपको डीटेल्स में होना चाहिए इंकम हो गया, कार हो गया, हाउस हो गया, इसके बाद, इसके बाद देखते हैं, कैश, आपके पास ठोड़ा कैश रहेगा तो अच्छा है ना, एक कडूर, किसी भी, किसी भी प्रॉब्लम आया तो, चलो मेरे पास तो पैसा है, मैं कुछ कटके निकल जाता हूँ, वान कडूर रुपीज में, कम तक चाहिए, डीटेल्स में आपको लिखना पड़े गा, चलो आपके पास चार चीज हो गया, इसके बाद, इसके बाद, लर्निंग में जाते हैं, लाइनिग आपके लिए भी हो सकता है, आपके फैमिली मेंबर के लिए भी हो सकता है, आपके बच्चे के लिए भी हो सकता है, मगर आपको क्या पढ़ना है, देखें, पढ़ने का कोई उमर नहीं होता है, बहुत सारे हमारे जो मेंबर्स भी है, हमारे जो तो एंब्या करिए आप चाली साल हो गया पचास साल हो गया आपका लर्निंग का अगर वी साथ अप अब्या चीजिए ऐसा नहीं तो आप दूसरे कोई लेंग्वेज सिखे वैसे भी एटेमी इंडिया में लॉंच होने के बाद हम लोग यूरोप में जाने वाले हैं तो आप कितने टाइं दोगे फड दे में वह एकब डीडेल्स में आप लिखो मैं बताता हो यह एक बार लिखोगिए तभी आपके जहनं में वो बैदा होगा कि नहीं मैं करता हूं कुछ इसके लिए मैं इसके लिए कुछ काम करता हो और उस वही success आपको लेकर आएगा कैस हो गया अब जो है आपके पेरेंट्स को पैसे देते हैं पेरेंट्स यह अब पर इनकम हो गया आपका इनकम सही है गारी है बंगला है दौलत भी है और learning भी हो गया अब आपका family stable है आपका family अगर stable है तो आपको आपका parents का देखना पड़ेगा आपके parents या relative आप सोचो आपके पास बहुत पैसा है मगर बुड़े माबा को आप कभी कभार 12000 रुपिया दे रहे हो क्यों इनको दीजिये आपके पास आया कुछ होगा मैदद करने के लिए आपका दिल में जो सकून आएगा वो आप कहीं पे नहीं मिल पाएगा वो क्योंकि आपका फैमिली अस्टेबल है और आपको यहां पे हिल्प करना है दो पॉइंट बचा हुआ है एक हाँ ट्रेविलिंग प्रेविलिंग सब कुछ हो गया आप सफर नहीं करना चाहोगा आप आरधाम साइब जाना चाहते हो या फिर आप पिरेंट्स के साथ कहीं गुमने के लिए जाते हो जाना चाहते हो या फिर आप इंडिया के बाहर एक बढ़ जाना चाहते हो इंडिया के बाहर आप हमारा सक्से सेमिना रेटिन करने के लिए जाना चाहते हो यह भी ट्रेविलिंग के अंदर आता है कब जाना चाहते हो, कहा जाना चाहते हो, किसके साथ जाना चाहते हो, कितने दिन रहना चाहते हो, आपको इस डीटेल्स में लिखना है, कहा, वेर, कब, वेर, कितने दिन के लिए, how many days, किसके साथ विधूम आप अगर एडिटेंस में लिखोगे आपका काम तो ओहीं पर होई गया क्योंकि आप जिस वक्त ये इसको आप लिख पाओगे उसी वक्त आपके दिमाग और हर चीज काम करने के लिए स्टार्ट करते हैं अरे आपके पास ड्रीम है नहीं तो वो ड्रीम कैसे करके आपके पास आएगा मेरे पास अगर कड़ोरपती बनने का के ड्रीम नहीं है तो कड़ोरपती आएगा भी तो आप उसके तरफ टाकोगे भी नहीं तो एक गरीब तीचर था, उसको मैं हेल्प करना चाहता हूँ, मगर मेरे जिन्देगी में मैं उसे कभी हेल्प नहीं कर पाया, आपके घर के पास एक बच्चा है, उपर नहीं पाता है, बहुत ही टेलेटेट बच्चा है, मगर उसके पास पढ़ाय करने का पैसा नहीं है, आप उसको सपोर्ट किये, यह होता है, सोसाइटी को सपोर्ट, आप अगर पॉइंट में देखा जाए, तो आपका इंकम एक एक पॉइंट में चलते हैं, कि एक एक पॉइंट को दस में डिवाइडेट करते हैं, ऐसे गर चोटे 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 डिवाइडेट होइए, तेक है? करेंट लेशन आपका इंकम, आपको कितना करना है 5 लाद, अच्छा, आपका करेंट लेशन इंकम, जो है, पात हजार रुपिया पर मत है, एक्जांपल दे रहा हूं, ऐसा तो नहीं चाहता हूं, तो फिर वान पॉइंट किया, कार आपके पास, लाइसेंसी नहीं है, चलिए, और कार भी नहीं है, जी रो, घर, आपके पास, 700 स्क्वार फिट का है, मगर आपको चाहिए, 2000 स्क्वार फिट, सो, तीन, टैस, एक कडोर नहीं, आपके पास, 10 लाख है, तो, एक पॉइंट हो गया, लर्निंग, कभी तक पड़े, आच चीक है, कॉलेज डिग्री तक पड़े, अभी तक एंडिया बाकी है, चीक है, पास दे दिया हो, आपके, और, पेरेंट्स, पेरेंट्स के लिए जो है, आप अभी कुछ-कुछ पैसे देते हो, ऐसा नहीं है, तो, आपको इतना पैसा देना है, अभी दो तक देते हो, ठीक है, ट्रेवेलिंग, गय हुए हो, आप इंडिया में कुछ-कुछ जगे पे, तो, दस से, आप चार दे देते हैं, ठीक है, बहार अभी तक जाना है आपको, सबोटिंग सोसाइटी, करना चाहते हो, मगर पैसे के लिए आपकर नहीं पा रहे हो, अज़ा फिर भी करते हो, एक दे दिया, तो, आपको अगर इसको कनेक्शन किया जाता है, तो, ये, आप देख रहे हो, आपका गुल है ऐसे, टायर के तरह, और आपका, अभी का रिजल्ड जो है, ऐसे, आप ही बताओ, आपका लाइफ का जो चक्र है, ओ चलेगा, तो ऐसे ऐसे चलेगा, ऐसे ऐसे चलेगा, और थम्जाब, उसके लिए, आपको, यहां तक पहुचना है, पुरा गोल बनाना है, तभी जाके आपका लाइफ जो है, स्मूथ चलेगा, इसे बोलते हैं, सक्सेस्फुल का चक्रा, और ये, लाइफ सेनारियों में आप खुद लिख सकते हो, ये लिखने के बाद, आप उसको हर दिन आया, मुझे क्या करना है, सक्सेस आपके पास जट्ट मार के आएगा, जट्ट मार के, जट्ट मार के, नहीं, सक्सेस आपके पास जरूर आएगा, सक्सेस आपके पास आहेगा, हमारे लाइफ सेनारियों में, हर बार सक्सेस सेमिनार के बाद, हमारा लाइफ सेनारियों होता है तो आज आपको बताया मैं कि सकस्फ का मूल मंतर क्या है और उसके बाद हमारा लाइफ का यह जो विक सरकेल है हमारा पोड़ी कैसे करके दो गईड़ेओ और क्या चाहता है अंत में उसके साथ हमारा मुवी कैसे बना जैसे कि आप देख सकते हो इंकम कार हाउस यह हमारा फ्लेस या मास के साथ जुड़े हुए होते हैं पेरेंट्स का रिलेटीव का लर्निंग का यह सब जो होता है हमारे स्पीरिट के साथ जुड़ा हुआ होता है यह ट्रेविलिंग जो होता है यह अच्छा लगता है आपको शरीर में लगजरी जो होता है वो हमारा सोल के अंदर आता है और एंवरमेंट के लिए आपका लाइफ में पूरे सोसाइटी को हेल्प करने के लिए आपका सपोर्टिंग सोसाइटी जो है वो भी आता है तो हमा प्रवाइब दिया हुआ हूँ आप अपना लाइफ सिनारियो जरूर बनाईए और उसमें फेद रखिए कि पांच साल बाद करोरपती बनुगा पांच साल बाद सेंस मास्टर बनुगा या फिर स्टार मास्टर बनुगा या फिर इंपरियल बनुगा इस आपके उपर डिपे करता है आप जितने डीटेल्स में वो इमेजीन करोगे वो सपना लिखोगे कागज में उतना जल्दी आपके पास सक्सेस आएगा हमारे चेयर्में बोलते हैं अगर आप vividly details में अगर आप सपने देखते हो तो वो सपना आपके लिए पूरा जरूर होता है if you dream vividly that dream will definitely fulfill ऐसे गर के हमारे चेर्मेन डॉक्टर हान गील पार्क बोलते हैं और मैं चाहता हूं कि आप successful बनो और आज जो आपको बोले उसका आप 100% follow करो success आपके साथ रहेगा success आपके पास जरूर आएगा और Atomy वोही successful platform आपको देता है जहां पे आपको सिर्फ अपना पैसन बनाना पड़ता है आपका faith रखना पड़ता है और आपका dream जो होता है वो successful होता ही है आपको धनवाद बोलूँगा इतने देर तक मेरे साथ जुड़े हुए थे इसलिए और मैं फिर वापस आओंगा आपके साथ आपके सामने नया कुछ लेके तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद